नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं हमारा बेहद खास कार्यक्रम Sant Sangam. मैं हूं आपके साथ चित्रा शर्मा। आप जानते हैं दर्शकों, Sant Sangam एक ऐसा कार्यक्रम है जहां संत महात्माओं से हम आपकी मुलाकात करवाते हैं और उनके जीवन से जुड़ी ऐसी बातें हम सीखते हैं, ऐसी प्रेरणा उनसे हम लेते हैं जिन्हें ले करके, जिन्हें सीख करके जीवन हमारा संवर जाता है, जीवन हमारा एक सही दिशा में आगे बढ़ता है। ऐसी दिशा जिसे पाकर न सिर्फ खुशियां हमारे जीवन के साथ जुड़ती हैं, बल्कि जीवन जीने का जो तरीका होना चाहिए, जो सलीका होना चाहिए, वो सभी ज्ञान हमें मिलता है। तो चलिए आज भी कार्यक्रम में एक ऐसी ही खास शख्सियत से हम आपको रूबरू करवाने जा रहे हैं जिनका नाम है श्रद्धेय श्री नवनीत प्रियदास जी महाराज। आप भक्तमाल कथा के प्रवक्ता हैं। आप समाज को बताते हैं कि संस्कार किस तरह से पिरोने चाहिए आजकल के बच्चों में। आप समाज को बताते हैं श्रद्धा का मतलब क्या होता है। आप समाज को बताते हैं संकीर्तन का अर्थ क्या होता है। आप समाज को एक सही दिशा निर्देश देते हैं, एक सही डायरेक्शन देते हैं जिस पर चल करके जीवन में न सिर्फ खुशियां जुड़ती हैं बल्कि जीवन आपका संवरना शुरू हो जाता है। सकारात्मकता आपके जीवन के साथ खुद ब खुद जुड़नी शुरू हो जाती है। तो चलिए कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं और ऐसे महान शख्सियत, ऐसे महाराज जी का आप और हम मिलकर स्वागत करते हैं। नमस्कार महाराज जी, आपका बहुत स्वागत है।
नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
महाराज जी, अब चूंकि आप इस जगत से हैं, संत महात्माओं के बीच में आप रहते हैं, समाज को आप हमेशा ही प्रेरणा देते हैं, ऐसी सीख देते हैं जिसको लेकर के लोगों का जीवन सुधरा है, लोग सही पथ पर आगे बढ़ रहे हैं। सबसे पहला सवाल महाराज जी आपसे मैं जानना चाहूंगी कि सत्संग और संकीर्तन में आप क्या अंतर समझते हैं?
जी, सबसे पहले तो चित्रा जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हम लोगों को यहाँ अपने स्टूडियो में बुलाया और इस सुंदर वेला का लाभ हम भी लें और आप भी लें, ये एक संजोग सुंदर बना। मैं आपको निवेदन करना चाहता हूँ कि आपने एक प्रश्न किया कि संकीर्तन और सत्संग में आप क्या भाव रखते हैं, क्या अंतर रखते हैं। तो मैं तो आपको बता दूं, ये दोनों ही सनातन धर्म के स्तंभ हैं। संकीर्तन की अपनी जगह महिमा है और सत्संग की अपनी जगह महिमा है। लेकिन जहाँ तक मेरा अपना व्यक्तिगत भाव है तो वह यह है कि मैंने जो अनुभूत किया संकीर्तन में रह करके कोई भी जन क्षणिक लाभ ले लेता है। जब तक वाद्य यंत्र बजते हैं तब तक वो उछल करके नाचता है, गाता है, रोता है, सब काम करता है, लेकिन जब घर जाता है तो उसके बाद में फिर वह नॉर्मल लाइफ शुरू कर देता है। तो संकीर्तन क्षणिक लाभ प्रदान करता है, लेकिन सत्संग जो है, अगर एक छोटी सी बात भी सत्संग की जीवन में आ जाए तो उसको ग्रहण करने के बाद उस व्यक्ति का, उस व्यक्ति पर सत्संग का असर लंबे समय तक होता है, बहुत लंबे समय तक। एक छोटी सी बात को भी वह आजीवन पालन करना चाहता है। तो यदि मेरी व्यक्तिगत बात कहें तो मुझे संकीर्तन में तो रुचि है, भगवान का प्रिय नाम है, लेकिन मैं सत्संग को प्रधानता अधिक देता हूँ। और मेरा सबके लिए संदेश भी यही है कि सं-, संकीर्तन को पचाने के लिए आप लोगों को सत्संग अवश्य करना चाहिए।
जी, वाकई में महाराज जी आपने बड़ी खूबसूरत ये बात कही है हम सभी को। एक छोटा सा सवाल मेरा इसी से जुड़ा हुआ आपसे होगा कि आजकल का जो परिवेश चल रहा है, आजकल का जो माहौल है, सब लोग मॉडर्न हो गए हैं, सब लोग जो हैं एडवांस हो गए हैं और आजकल एक होड़ लगी हुई है, हर व्यक्ति एक दूसरे से आगे निकलना चाहता है, आगे बढ़ना चाहता है।
जी।
तो क्या आप समझते हैं कि आज ऐसे माहौल में सत्संग की आवश्यकता कहीं ज्यादा है?
देखिए, जितने भी महापुरुषों ने अपना जीवन जिया, उन्होंने एक आदर्श सबके लिए प्रस्तुत किया। और हम लोगों के यहाँ पर एक कहावत है कि महाजनो ये न गता सह पंथा। महाजन जिस महापुरुष जिस रास्ते से जाएं उस रास्ते का अनुकरण हम सबको करना चाहिए। और उन्हीं महापुरुषों की वार्तालाप को बताना, इसी को हम लोग सत्संग कहते हैं। आज के मॉडर्न लाइफ में लोगों की सोच बड़ी सामान्य है। सामान्य इसको कह सकते हैं कि जैसे किसी के मन में किसी के प्रति बदलने की भावना नहीं आती, बदला लेने की भावना आ जाती है। मैं इस, इसने मुझे चांटा मारा तो मैं इसको मुक्का मारूंगा, ये एक सामान्य सोच है। माने किसी से बदला लेना ये सामान्य सोच, और किसी को बदल देना ये ऊंची सोच। पर ये कैसे विकसित हो सकता है ऐसा भाव? ये भाव सत्संग से विकसित हो सकता है। छोटी-छोटी घटनाएं महापुरुषों की सुनी जाएं। और मैं तो आपको एक बात स्पष्ट बता दूं चित्रा जी, कि मैंने अपने जीवन में सबसे अधिक बदलाव तब महसूस किया, मैं स्वयं प्रोफेसर रहा, लेकिन उसके बाद जीवन में परिवर्तन जो आया वो भक्तमाल के सत्संग से आया।
हम्म।
तो भक्तमाल ऐसा ग्रंथ है जिसमें हजारों भक्तों के चरित्र दिए हुए हैं, और उनके चरित्र इसलिए दिए गए हैं क्योंकि उन्होंने जन सामान्य की सोच से ऊपर उठ करके कुछ कार्य किया। तो उनके चरित्रों को हम लोग सुनते हैं। अगर उन्हीं को गाया जाए, आज की मॉडर्न जनरेशन को भक्तों के चरित्र सुनाए जाएं, तो मैं समझता हूं कि जो पढ़ा लिखा बच्चा है आज पढ़ने लिखने के बाद ड्रग एडिक्टेड हो रहा है।
हम्म।
हमारे यहाँ कहा जाता है विद्या ददाति विनयम, विद्या से विनय आती है। पर आप देखिए कि आज सबसे ज़्यादा उद्दंडता पढ़ा लिखा बालक ही करता है।
हम्म।
तो उसका कारण केवल यही है कि वह सत्संग से दूर है। यदि उसको आज भक्तों के सुंदर चरित्र सुनाए जाएं तो मैं समझता हूं कि बालकों के जीवन में बहुत अच्छी प्रेरणा मिलेगी और बालकों का जीवन नीरस से एकदम आनंद में हो जाएगा।
जी। हम्म, अब चूंकि महाराज जी आप श्री भक्तमाल कथा के ही प्रवक्ता हैं और न सिर्फ देश में बल्कि विदेशों में भी आप जाते हैं और इस कथा का रसपान आप करते हैं जिस पर सभी जो है काफ़ी मंत्रमुग्ध होते हैं और आपसे कहीं ना कहीं जुड़ जाते हैं, अटैच हो जाते हैं।
जी। जी।
जब आप देश में श्री भक्तमाल कथा करते हैं और यही कथा जब आप विदेश में करते हैं तो कुछ अंतर महसूस करते हैं?
देखिए, विदेश के तौर पर यदि आप मुझसे पूछें तो विदेश में जाना बहुत अधिक नियर के ही स्थानों पर हुआ है, जैसे नेपाल इत्यादि में, पर फॉरेन कंट्रीज़ में जाने का अवसर नहीं मिला।
हम्म।
वहाँ से सूचनाएं तो आती हैं, लेकिन फिर भी विदेशों के बालकों को मैं प्रेरित करता हूँ ऑनलाइन।
हम्म, अच्छा।
ऑनलाइन मेरी क्लासेस विदेश में, ऑस्ट्रेलिया में और इंग्लैंड में, अन्य अन्य जगह पर, यूएस वगैरह में सुनी जाती हैं, तो वहाँ के बच्चों में बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कारण क्या है, जो भारतीय मूल के लोग हैं, विदेश में रहते हैं, वह चाहते हैं कि जो पालन हमारे महापुरुषों ने या हमारे बुजुर्गों ने अपने घर में रह के किया, ये बच्चे भी उसका पालन करें।
हम्म।
तो छोटी-छोटी घटनाएं ऐसी हैं। मैं एक हल्की सी बात बता दूं, एक परिवार में जनेऊ संस्कार हुआ और दादाजी ने उनको कहा कि बेटा जनेऊ हमेशा शरीर पर रहना चाहिए, अगर जनेऊ नहीं है तो हमको मौन रहना चाहिए।
जी। हम्म।
एक बालक स्विमिंग पूल में नहाने गया, नहाते समय उसका जनेऊ उतर गया। अब वो बालक घर आया, मौन रहा, सुबह से शाम हो गई, कुछ बोले ही नहीं। तो विदेश की बात है, यहाँ भारत भूमि की बात नहीं, भारतीय मूल का बालक है लेकिन विदेश में रहता है।
हम्म।
तो उसकी माताजी ने पूछा बेटा क्या हुआ, तो कुछ बोला नहीं, इशारे से कहा मैं दादाजी से बात करना चाहता हूँ। दादाजी आए और उसके चेहरे को देख करके समझ गए कि इसके शरीर पर जनेऊ नहीं है।
हम्म।
मैंने आ, मैंने इसको बोला कि जब जनेऊ ना हो तो मौन धारण करना चाहिए, ये बालक मौन रहा और अब इसको जनेऊ की आवश्यकता है। दादाजी ने तुरंत जनेऊ पहनाया, उसके बाद में वो बालक बोला और तब उसने स्थिति स्पष्ट की कि दादाजी स्विमिंग पूल में नहाते समय ये जनेऊ उतर गया था, आपने कहा था मौन रहना है तो इसलिए मैं मौन रहा।
हम्म। हम्म।
तो यह विदेशों में भी रह करके बच्चे, पर माता पिता चाहें तब ऐसा संभव है।
जी हाँ।
माता पिता के द्वारा ही बच्चों में संस्कारों की प्रतिष्ठा होती है।
जी हाँ।
यदि माता पिता स्वयं संस्कारी हैं तो बालक संस्कारी होगा, और यदि माता पिता की रुचि खुद भोग वासनाओं में है तो बालक भी व्यसनी ही निकलेगा।
हम्म, हम्म। हम्म।
प्रयास आप कितना भी कर लीजिए, बालक सिखाने से नहीं सीखता, बालक देखने से सीखता है।
जी हाँ, और यही संस्कार बालकों में, बच्चों में या आज की यंग जनरेशन में पिरोने के लिए आपका जो प्रकल्प है संस्कार उपवन नाम से, इसमें आप बाकायदा बताते हैं, सिखाते हैं कि किस तरह के संस्कार बच्चों में होने चाहिए।
जी।
तो थोड़ा सा मैं चाहती हूँ महाराज जी कि हम सभी को इस प्रकल्प के बारे में आप थोड़ा सा विस्तार से बताएं, समझाएं।
हाँ, बहुत अच्छा। अरे चित्रा जी, आपने बिल्कुल हमारी नस पकड़ ली, नब्ज पकड़ ली। <laughs> आ, बड़ी रुचि रहती है मुझे संस्कार उपवन के विषय में बताने की। देखिए, मैं आपको निवेदन करूं, वर्तमान समय की जो भारत की स्थिति है, जहाँ कुछ भी देखा जा रहा है, मैंने जैसा अनुभव किया मैं आपको वह बताना चाहता हूँ और आपके माध्यम से सारे समाज को बताना चाहता हूँ। मुख्य बात यह है कि ये दिव्य भारतवर्ष है, यहाँ की भूमि जागृत भूमि है। यहाँ के कण कण में भी शंकर की भावना करके भगवान शंकर को प्रकट करवाया जा सकता है, ये वह भूमि है। यहाँ के जितने भी बालक हैं, सबसे ज़्यादा युवाओं का देश भारतवर्ष है। लेकिन सही दिशा ना मिलने के कारण वामपंथी लोगों के द्वारा रचे गए इतिहास को पढ़ करके वह बालक केवल भौतिकता तक सीमित रह गया है। पुराने समय का अगर इतिहास देखें तो हमारे यहाँ विदेश के लोग आकर के यहाँ अंतर्ज्ञान की शिक्षा लेते थे। एक बात मैं आपको चित्रा जी विशेष बता दूं, ये भारत भूमि की महानता है।
जी।
अन्य अन्य देशों के जितने भी एक्सपेरिमेंट होते हैं वो केवल how to comfort your body यहाँ तक सीमित हैं। शरीर को आराम कैसे देना वो केवल यहाँ तक की खोज करते हैं। पर हमारे यहाँ के महापुरुषों ने शरीर को खोज का विषय नहीं बनाया। उनको पता था ये शरीर शॉर्ट लिव्ड है, सबको मरना है, तो उन्होंने आत्मा को अपनी शोध का विषय बनाया। आत्मा अजर अमर है, नैनम छिदन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावकः। तो आत्मा को जब उन्होंने अपनी शोध का विषय बनाया तो भूत भविष्य और वर्तमान सबको जान लिया। विदेशी लोग आज भी पुनर्जन्म पर विश्वास नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि उनकी पहुंच वहां तक नहीं है। पर हमारे यहाँ के महापुरुषों की खोज वहां तक पहुंच गई और पहुंच करके उन्होंने बहुत कुछ खोजा, आज बताया।
हम्म।
तो मैं समझता हूं कि वामपंथी इतिहास में ये सब चीज़ें नहीं लिखी हुई हैं, ये तो अध्यात्म जगत की चर्चाएं हैं। अध्या भारतवर्ष की जो पहचान है वो अध्यात्म से ही है।
हम्म।
तो प्रत्येक माता पिता को अपने बालकों को आध्यात्मिक बनाना चाहिए, जिससे जीवन जीने की शैली उनको प्राप्त हो।
हम्म। हम्म।
अच्छा, एक बात, ये दिल्ली एनसीआर का क्षेत्र है, यहाँ पर माता पिता को फुर्सत ही नहीं है, तो हमने उनके लिए एक सुलभ कार्य कर दिया।
हम्म।
संस्कार उपवन की स्थापना का कार्य संतों की आज्ञा से प्रारंभ कर दिया। अब संस्कार उपवन है क्या, एक छोटा सा परिचय मैं आपको दे दूं।
जी।
मैं चूंकि स्वयं प्रोफेसर रहा, मैंने लगभग सोलह सब्जेक्ट्स पढ़ाए, बीटेक, एमबीए, एलएलबी, फिर सेबी में भी मैं रहा। तो इन सबको करने के बाद में मुझे ऐसा लगा कि मेरे देश के युवा गलत दिशा की ओर जा रहे हैं और उसका कारण बच्चे क्यूरियस तो हैं, जानना तो बहुत कुछ चाहते हैं, लेकिन उनको सही उत्तर देने वाला कोई नहीं है। तो मुझे लगा कि मैंने जो अपने गुरुजनों से सीखा, स्टडी की, तो आज वह सारी चीज़ें मैं अपने बालकों को, अपने युवाओं को बताऊं तो उनकी जो दिशा से वो भ्रमित हो गए हैं, वो पुनः माने जो ऑफ ट्रैक हो गए हैं वो ऑन ट्रैक आ जाएं।
हम्म। जी।
ठीक है ना?
जी।
तो संस्कार उपवन की स्थापना से पूर्व मैंने अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में लेक्चर्स लेना शुरू किया।
हम्म। जी।
थॉट पॉल्यूशन विषय रहता था, spirituality is the essence of human life ये विषय रहते थे, लाइफ मैनेजमेंट रहता था।
हम्म। जी। हम्म।
अन्य अन्य मैंने कारागार जेलों में भी जाकर के कैदियों को बीच में ये लेक्चर्स दिए, बहुतों में सुधार आया।
हम्म।
तो मुझे लगा कि अब ये कार्य मुझे बढ़िया से करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
जितना भी भक्तमाल की कथा से धनोपार्जन होता है, हालांकि हम लोगों ने इस कथा को वृत्ति का साधन नहीं बनाया हुआ है, हमारा कोई पैकेज नहीं है कि हम किसी पैकेज को लें और उसके बाद कथा करने जाएं।
जी। हम्म।
हम गरीब अमीर सबके यहाँ पर बिल्कुल निस्वार्थ भाव से सेवा करते हैं।
हम्म।
लेकिन लोगों में मान्यता है कि महाराज जी हमने कुछ आपको नहीं दिया तो हमारी कथा सुनना सार्थक नहीं है। तो जब वो लोग कुछ धन देते हैं तो उस धन का सदुपयोग हम लोग बच्चों की शिक्षा में कर देते हैं।
हम्म।
तो उसी के प्रभाव से स्कूल बन गए। गोवर्धन में अपना एक स्कूल संस्कार उपवन के नाम से चलता है, जहाँ के बालक आपको भारतीय संस्कृति के अनुसार जीवन जीते दिखाई देंगे।
हम्म।
आप यदि वहाँ जाएंगे तो हमारे यहाँ गुरु माँ ये किसी भी स्त्री शिक्षिका को कहा जाता है और गुरु श्री कहा जाता है जो शिक्षक बंधु हैं।
जी।
तो बहुत सुंदर भाव से वो बच्चे वहाँ रहते हैं। हनुमान चालीसा प्रेयर में मंगल शनिवार को बुलवाया जाता है। बच्चे दीपक जलाते हैं अपने घरों पर, गाय की सेवा करते हैं।
हम्म।
जो भी कार्य भारतीय संस्कृति, आप आश्चर्य करेंगे, दूसरी क्लास का बच्चा आपको दस भारतीय भाषाओं में अपना परिचय दे देगा। तो पूर्ण रूप से भारतीयता से जुड़े हुए हैं, लेकिन फॉरेन लैंग्वेजेस भी जानते हैं, इंग्लिश भी बढ़िया बोलते हैं।
हम्म। जी।
ऐसा नहीं कि केवल हम उनको केवल संस्कृत ही सिखा रहे हैं।
हम्म।
तो ये सारी चीज़ें सिखाने का एक केंद्र हमने संस्कार उपवन को बनाया।
जी हाँ।
अब जी जी
महाराज जी, एक एक चीज़ मैं, माफ़ कीजिएगा आपको बीच में टोक रही हूँ। आपने जिस तरह से बात की अध्यात्म की कि भाई आजकल के जो बच्चे हैं वो कहीं ना कहीं अध्यात्म से दूर होते जा रहे हैं, माँ-बाप के पास भी फुर्सत नहीं है कि वो एक प्रॉपर जो समय बच्चे को देना चाहिए वो नहीं दे पाते, और जो कि बिल्कुल सही भी है। हस्बैंड भी काम पर चले जाते हैं, वाइफ भी काम पर चली जाती है, बच्चा पीछे जो है अकेला रहता है या स्कूल के भरोसे आप कह सकते हैं कि वो रहता है। जाहिर है कि ऐसे में अध्यात्म का ज्ञान या अध्यात्म का पाठ बच्चे को सही तरीके से पढ़ाए कौन? अब जो आजकल की जनरेशन है इस वजह से तो दूर हट ही रही है अध्यात्म से, क्या इसके अलावा भी आप और कोई कारण समझते हैं आज के परिवेश में जो बच्चे अध्यात्म से दूर हो रहे हैं?
देखिए, मैं जहाँ तक मेरी अपनी स्थिति है और मैं मूल जड़ की बात करूँ, रूट कॉज की बात करूँ, तो शिक्षा लेना बालक के लिए ज़रूरी है, ये सब जानते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन उस शिक्षा को केवल भौतिकता तक सीमित कर दिया गया है, ये मैंने मूल कारण को जाना है।
हम्म।
वह केवल बच्चे बहिरंग हो रहे हैं, यदि वह थोड़े अंतरंग हो जाएं तो उनको अपना जीवन जीने का तो आनंद आएगा ही। मैंने अभी कुछ दिन पहले एक घटना सुनी कि बक्सर जिले के डीएम ने गाजियाबाद में आकर के और सुसाइड कर लिया और रेल के नीचे कट गए। इतना बड़ा अधिकारी, और उसके बाद में उसको जीवन जीने में क्या ऐसी कठिनाई आई कि उसने।
आत्महत्या कर ली। तो आज की मॉडर्न ज़माने की एजुकेशन उन्होंने ली, लेकिन काश थोड़ी अध्यात्म की शिक्षा होती तो वह कभी सुसाइड ना करते। हम्म और उनको बल मिलता, क्योंकि अध्यात्म हमको प्रतिकूल परिस्थिति में भी जीना सिखाता है। आदर्श महापुरुषों ने कैसे अपने आप को जिया वो हमको बताया जाता है।
हम्म।
तो जहाँ तक कमी है वो शिक्षा की कमी मैं मानता हूँ।
हम्म।
और शिक्षा यदि ऐसी हो जाए कि संस्कारों के साथ हो जाए, जिस कार्य को हम लोग अपने संस्कार उपवन में कर रहे हैं, गुरुकुल परंपरा और आधुनिक शिक्षा दोनों का समावेश करते हुए हम लोग बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वहाँ पर और हमने जिन बच्चों को पढ़ाया उनमें बहुत बड़ा बदलाव देखा गया। बड़े बड़े परिवारों के लोग मेरे पास आते हैं, महाराज जी हमारे पास में 200 बीघा भूमि है, बड़ा लड़का ड्रग एडिक्टेड हो चुका है, बेकार हो चुका है, उसका जीवन कब तक का हमको नहीं पता, पर हमारा छोटा लड़का ना बिगड़े, आप इसको अपने शरण में रख लीजिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमने कहा आप हमारे संस्कार उपवन में भेजिए और हम इसको बच्चे को पढ़ा करके ऐसा कर देंगे मानो हमारे यहाँ रेल के इंजन बनते हो।
हम्म।
इंजन का तात्पर्य है कि हजारों बच्चे उसको फॉलो करें, वो किसी का फॉलोअर ना बने।
जी।
तो ये संस्कार उपवन का मूल कारण है।
हम्म। हम्म।
और जो आपने प्रश्न किया उसका उत्तर यही है कि शिक्षा यदि गड़बड़ है तो सब कुछ गड़बड़ है, और हम उस शिक्षा को सुधारने के लिए ही संस्कार उपवन के, हाँ जी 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 जी
हम्म। हम्म। संस्कार उपवन की आपने नींव रखी है। हम्म। अच्छा, यहाँ पर बच्चों को तो सिखाया जाता है, पढ़ाया जाता है, संस्कार बच्चों में पिरोए जाते हैं, जो कि बहुत ही उत्तम बात है आजकल के ज़माने को देखते हुए।
जी।
क्या आप स...
एक्चुअल में वही वही बच्चा देश सेवा करेगा, वही गई गाय गायों की सेवा करेगा।
जी हाँ, जी हाँ।
आप मंदिर बना लीजिए, मंदिर में कोई घंटा बजाने वाला नहीं हो तो बेकार है मंदिर का बनाना।
जी हाँ। हम्म।
तो मैं उन बच्चों को तैयार कर रहा हूँ कि जहाँ मंदिर बन चुके हैं, आश्रम बन चुके हैं, गौशालाएं बन चुकी हैं, अब जाओ और जाकर के सेवा करो और लाभान्वित हो, अपने जीवन को आनंद में बना लो।
जी हाँ। हम्म। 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 अच्छा, बच्चों के लिए तो आपने सही प्लेटफॉर्म एकदम उनको दे दिया है कि भाई जो बच्चा आना चाहता है, संस्कारवान बच्चा बनना चाहता है, तो वो ये प्लेटफॉर्म को चुन करके अपना जीवन संवार सकता है, सुधार सकता है।
जी
उन माँ-बाप के लिए कौन सा प्लेटफॉर्म महाराज जी है, या उन पेरेंट्स के लिए, उन घर वालों के लिए कौन सा प्लेटफॉर्म है जो चाहते हुए भी अपने बच्चों को समय नहीं दे पाते हैं, जो चाहते तो हैं कि हमारा बच्चा संस्कारवान बने, शिक्षावान बने, लेकिन वो प्रॉपर समय नहीं दे पा रहे हैं, या इतने बिजी हैं अपनी अपनी लाइफ में कि उनका ध्यान ही नहीं है बच्चों की तरफ।
जी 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 जी
जो बड़े बुजुर्ग कहते हैं ना कि सिर्फ बच्चे पैदा करके आपने छोड़ दिए हैं, ना उनकी परवरिश का आप ख्याल रखते हैं, ना उनकी शिक्षा का आप ख्याल रखते हैं, ना उनके संस्कार का आप ख्याल रखते हैं।
हाँ। हम्म
और उसी का रिजल्ट ये है कि आज जो हमारे यंगस्टर्स जिस तरफ जा रहे हैं, डिप्रेशन के शिकार हो रहे हैं, वर्कलोड इतना उनके ऊपर आ जाता है कि वो सुसाइड जैसा अटेम्प्ट करने से भी नहीं हिचकिचाते हैं।
जी हम्म
तो ऐसे पेरेंट्स के लिए कौन सा प्लेटफॉर्म आप लेकर के आएंगे भविष्य में, या कुछ ऐसी प्लानिंग है, वो मैं चाहती हूँ कि आप बताएं।
जी। मेरी मेरी प्लानिंग चित्रा जी हो चुकी है। जिस संस्कार उपवन की मैं बात आपसे कर रहा हूँ, वो संस्कार उपवन को हमने दो भागों में विभाजित किया हुआ है, एक विद्यार्थियों के लिए और एक विद्यार्थियों के माता पिता के लिए है।
बहुत खूब। जी।
और वो पूरा मैं आपको जानकारी दे दूं कि एक में तीन सौ बच्चे रहें, खाएं पिएं, अमीर गरीब सबका बालक मेरे पास आए और मैं उसको बिल्कुल रेल का इंजन बना दूं, माने उतना शक्तिशाली बना दूं, स्ट्रांग विल पावर उसकी बना दूं कि वो औरों को भी प्रेरित करे।
हम्म।
और दूसरा जो मैंने मेरा प्रकल्प है उसमें मैंने माता पिताओं के लिए, माने वो पाँच दिन काम करें और दो दिन कम से कम अपने जीवन को संतुलित करने के लिए हमको समय दें, ठीक है।
हम्म।
अगर वो संस्कार उपवन में आते हैं, बालक अपनी जगह जाकर के आ, कुछ सीखेगा और माता पिता हमारे साथ में बैठ के सीखेंगे।
हम्म। हम्म।
हमने वहाँ ऑडिटोरियम बनाया है, सत्संग भवन, ठीक है, सत्संग भवन जिसमें रहेगा आ, बहुत सारे माता पिता आए और बड़े बड़े अच्छे संतों को बुलाने का क्रम भी हम लोगों ने बनाया हुआ है।
हम्म।
तो संत आएंगे, उनको बताएंगे, ज्ञान मार्गी को ज्ञान मार्गी संत मिलेंगे, भक्ति मार्ग वाले को भक्ति मार्ग वाले संत मिलेंगे, जो जैसा जिस उपासना क्षेत्र का है उसको वह चीज़ मिलेगी।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा गौशाला की स्थापना हम लोगों ने की है। एक अभी और हम लोगों ने विचार किया है वहाँ संत निवास बनाने का। उसमें क्या है, लगभग इक्यावन कमरों का एक स्टूडियो अपार्टमेंट हम जिसको कह सकते हैं, वहाँ पर दिल्ली के लोग हैं, वो बहुत अधिक काम में व्यस्त रहते हैं, तो वह छः दिन या पाँच दिन अपना काम करें, एक दिन वो पूरा दिन आकर के संस्कार उपवन में बिताएं।
हम्म।
वहाँ खाना पीना रहना बढ़िया व्यवस्थाएं हैं, हरियाली बहुत प्रॉपर वे में वहाँ बनी हुई है, तो उसमें आकर के वह रहें, तो वहाँ रह कर के उनको सिखाना नहीं पड़ेगा, वो अपने आप वहाँ देख करके वहाँ के एटमॉस्फेयर को बहुत कुछ सीख लेंगे।
हम्म। हम्म। जी।
और जब वो स्वयं सीखेंगे तो वो अपने बच्चों को कहेंगे कि बेटा जो जीवन हमने जी लिया बस जी लिया, अब हम अपने सर को भारी करना नहीं चाहते हैं, बिल्कुल सॉफ्ट लाइफ को जीना चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
वो देखेंगे, सीखेंगे और उनके द्वारा फिर वो बच्चा भी प्रेरित होगा।
हम्म।
तो मैंने दोनों के लिए कुछ ना कुछ वहाँ किया हुआ है।
जी।
और मैं तो चित्रा जी कहूँगा कि आप आ, सब लोग भी वहाँ आए, आकर के देखें तो हमको बड़ा अच्छा लगेगा।
हम्म। जी। बिल्कुल, बिल्कुल। देखिए दर्शकों, कितनी ही प्यारी बात यहाँ पर महाराज जी ने हम सभी के सामने पेश कर दी है कि जो ये जो चीज़ें हैं जो हमें आजकल के टाइम में डिस्टर्ब कर देती हैं, कहीं ना कहीं डीमोटिवेट कर देती हैं, जीवन जीने की इच्छा अगर ख़त्म हो गई है, परेशानियों का बोझ आपके ऊपर निरंतर बढ़ता जा रहा है, समझ नहीं आ रहा है कि किस दिशा में हमें जाना चाहिए, नहीं जाना चाहिए, तो ये सारी बातें अपने जहन से आप निकाल दीजिए और संस्कार उपवन का मार्ग आप चुन लीजिए। जब संस्कार उपवन का मार्ग आप चुनते हैं तो इन सभी सवालों के जवाब आपको खुद ब खुद मिलने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर आकर ऐसा वातावरण आपको मिलता है, जीवन जीने की ऐसी प्रक्रिया आपको बताई जाती है, सिखाई जाती है, जिससे जीवन आपका आसान हो जाता है, खुशियाँ जीवन के साथ जुड़ती हैं।
देखिए दर्शकों, एट the end हम सभी चाहते हैं कि हमारे जीवन को जो हम आसान बना सके, जीवन में जो परेशानियां हैं, जो जटिलताएं हैं, उनसे हमारा पीछा छूट जाए, जीवन में जो एक मोटिव होना चाहिए वो मोटिव हमारा पूरा हो जाए आसान तरीके से। हम सभी ये ख्वाहिश रखते हैं और संस्कार उपवन एकमात्र ऐसा तरीका है, एकमात्र ऐसी जगह है, एकमात्र ऐसा जरिया है जहां से जुड़ने मात्र से ही ये सभी चीजें आपकी परिपूर्ण हो जाती हैं। तो अगर आप वाकई में चाहते हैं कि आपके बच्चों में संस्कार आए, आपके बच्चे संस्कारवान हो, भविष्य में जाकर आपका और समाज का नाम रोशन करें, और आप खुद भी चाहते हैं जीवन को आसान बनाना, तो संस्कार उपवन एकमात्र ऐसा नाम है जो आपको अपने दिलो दिमाग में बैठाना है। यहां से जब आप जुड़ेंगे, यहां पर जब आप जाएंगे, खुद ब खुद आपको समझ में आ जाएगा कि जीवन को आसान किस तरीके से बनाया जाता है। महाराज जी, संस्कार उपवन से जुड़ी और कौन सी ऐसी खास बातें हैं जो आप इसमें शामिल करना चाहते हैं और जो आप चाहते हैं कि लोग इसके बारे में जानें?
जी देखिए, जानने के लिए अभी बहुत कुछ बाकी है, इस कम समय में मैं बहुत कुछ नहीं बता पाया।
जी हाँ।
एक एक चीज़ का विस्तार करके मैं आने वाले एपिसोड में ज़रूर बताऊंगा। लेकिन वर्तमान की स्थिति यह है कि लोग आकर के वहाँ रहें, देखें और तब औरों को प्रेरित करें, स्टूडियो अपार्टमेंट से जुड़ें, जुड़ करके वहाँ रह करके देखें। मेरा एक मन और है कि अलग-अलग जगह में सारे भारतवर्ष में जाऊं और जाकर के केवल संस्कार उपवन गाजियाबाद में ही ना हो, संस्कार उपवन की ब्रांचेज अलग-अलग राज्यों में स्थापित हों, राज्यों के जिलों में स्थापित हों, और जहाँ तक जितनी भी कुरीति आज के समय में चल रही है वो सारी की सारी कुरीति समाप्त हो जाए।
हम्म।
मेरा ये लक्ष्य है। इसमें लोग कैसे जुड़े, मैं केवल इतना निवेदन करूंगा, आपके क्षेत्रों में भक्तमाल का एक सत्संग हो, पाँच दिन की कथा हो, जो भी कुछ वहाँ पर एकत्रित हो वो आपके ही क्षेत्र में संस्कार उपवन के निर्माण में उसका व्यय किया जाए, तो उससे आपके ही बालकों को लाभ होगा।
हम्म।
कथा सुनकर के आपके जीवन में परिवर्तन आएगा, माने माता पिता के लिए जो आपका प्रश्न था, और माता पिता सत्संग से उनको जीवन आसान बनाने के लिए मौका मिलेगा, और बालकों के लिए उस धन, जो धन आपने इस कथा में दिया उसका सदुपयोग होगा, आपके क्षेत्र में संस्कार उपवन का निर्माण हो, तो अलग-अलग जिलों में एक एक संस्कार उपवन की स्थापना हो, मैं ऐसा चाहता हूँ आने वाले समय के लिए।
जी हाँ। जी हाँ, जी हाँ। जी हाँ। हम्म। जी हाँ। जी हाँ। और महाराज जी, एक बात ये और मैं आपसे ज़रूर पूछना चाहूँगी कि आजकल जो है कथाकार जो है हमारे समाज में, जो बड़े-बड़े बुद्धिजीवी वर्ग को कथाएं सुनाते हैं, अब उसमें श्रीमद् भागवत कथा का गुणगान बहुत किया जाता है, श्री राम का, राम कथा का गुणगान बहुत किया जाता है।
हम्म।
ऐसे माहौल में आपने श्री भक्तमाल कथा को ही कैसे चुना? आपको कैसे ये ज़रूरत महसूस हुई कि जो है भाई श्रोताओं को श्री भक्तमाल कथा से जोड़ा जाए?
बढ़िया है। मुख्य बात है चित्रा जी इसमें कि राम कथा ये सत, ये त्रेता युग की कथा है, भक्त प्रहलाद जी की कथा, ध्रुव जी की कथा ये सतयुग की कथा है, और भगवान श्री कृष्ण की भी कथा द्वापर युग की कथा है। इन सब कथाओं का हम लोगों को खूब साहित्य मिलता है, लेकिन एक बात मैंने जो देखी वो ये कि ये सारे युग भक्ति के युग थे, ज्ञान के युग थे। कृतयुग सब जोगी विज्ञानी, उस समय सब ऐसे लोग थे। पर कलिकाल में रह करके जहाँ पापाचार अधिक है, जहाँ तमोगुण अधिक है, रजोगुण अधिक है, सतोगुण बहुत थोड़ा है, ऐसी स्थिति में लोगों के जीवन का उत्थान कैसे हो, कल्याण कैसे हो। तो जब मैंने अपने गुरुजनों से भक्तमाल को सुना, जिसमें 80% तो गृहस्थी संतों के ही चरित्र हैं, गृहस्थ में रहते हुए ही उन्होंने भगवान की प्राप्ति कर ली, और वह भी लंबे समय का नहीं, अब से 500 वर्ष पूर्व तक के जो संत रहे हैं उन सब की कथाएं। भक्तमाल 4 खंडों में विभक्त है। एक खंड में तो सतयुग, त्रेता, द्वापर के भक्तों की कथा है और 3 खंडों में कलयुग के भक्तों की कथा है। तो कलयुग के लोगों को कलिकाल का ही आदर्श बताने पर वह लोग तुरंत भगवान से जुड़ सकते हैं, अपने जीवन को आनंदित कर सकते हैं।
हम्म।
इसलिए मैंने भक्तमाल को ही चुना।
हम्म।
भक्तमाल की कथा ही मैं कहता हूँ। मेरा कोई भी व्यावसायिक ये कार्य नहीं है, ये मैं स्वांतः सुखाय करता हूँ, क्योंकि अपने जीवन में मैंने जो महसूस किया कि आज जो कमी समाज के लिए, तो चूंकि मैं भारतवर्ष का निवासी हूँ, भारतवर्ष की सेवा का कर्तव्य जिम्मेदारी मेरी भी है, तो एक कर्तव्य और जिम्मेदारी समझते हुए आ, समाज के लिए भक्तमाल कथा को समर्पित करने का कार्य गुरुजनों की कृपा से मुझे मिला है, तो मैं उस कार्य को कर रहा हूँ।
हम्म। और वाकई में महाराज जी आप ये जो कार्य कर रहे हैं निश्चित तौर पर बहुत ही उम्दा ये कार्य है और इससे न सिर्फ समाज का बल्कि हर एक इंसान, हर एक उस इंसान का जीवन बदलेगा जो जीवन बदलने की इच्छा तो रखता है लेकिन किन्हीं कारणोंवश जीवन को बदल पाता नहीं है।
जी जी जी
अच्छा महाराज जी, जब आप श्री भक्तमाल कथा का गुणगान करते हैं तो बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो कथा सुनने के बाद आपके पास आते होंगे और अपना अनुभव आपके साथ साझा करते होंगे कि महाराज जी आपने हमारी आंखें खोल दी या आपने हमें एक ऐसा सच्चाई का दर्पण हमारे सामने पेश किया है जिसकी हम खोज में थे, लेकिन आपकी कथा सुनने के बाद अब हमें समझ में आ रहा है कि जीवन हमारा किस दिशा में अग्रसर होना चाहिए।
जी हम्म।
ऐसा हुआ है महाराज जी आपके साथ?
हाँ, काफ़ी लोगों ने अनुभव बताया। आ, मैं आपको कई लोगों के, अभी देखिए मेरे साथ में ब्यूरोक्रेट्स बहुत लोग जुड़े हुए हैं।
हम्म।
वो ब्यूरोक्रेट्स जितने भी हैं वो सब अच्छी पढ़ाई करने के बाद, अपनी क्लासेस में टॉपर रहने के बाद में बड़े-बड़े पदों तक पहुंचे हैं। बहुत बड़ी जिम्मेदारी पूरे पूरे ज़िले की उनके पास में है। कई इनकम टैक्स के अधिकारी, कई कलेक्ट्रेट के अधिकारी, ये सब लोग हमसे जुड़े हुए हैं और वह लोग अपने अपने अनुभव साझा करते हैं। वो कहते हैं महाराज जी आपकी कथा में एक बात हम लोग जरूर देखते हैं कि आप किसी भी बड़े विषय को बहुत छोटे से उदाहरण से, सरल से उदाहरण से हमको समझा देते हो, तो हमको वह, उसको समझने में तो आसानी रहती है और उसके अनुसार जब जीवन जीते हैं तो हमको पहले की लाइफ में और अब की लाइफ में बड़ा परिवर्तन दिखाई देता है। कई लोग अपनी अपनी चमत्कारिक घटनाएं भी बताते हैं, पर मैं चमत्कारों पर बहुत अधिक भरोसा नहीं करता।
हम्म।
मैं अपनी बात कह रहा हूँ क्योंकि हमारे गुरुजनों का आदेश है कि चमत्कार थोड़े समय तक हमको आकर्षित कर सकते हैं, पर हमको लंबी जर्नी आगे करनी है तो उसके लिए कोई स्थायी वस्तु पर विश्वास करना पड़ेगा, क्षणिक पर नहीं।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए चमत्कारों पर विश्वास नहीं। लोग चमत्कारिक बातें भी बताते हैं कि हम आपका स्मरण करते हैं और हमको ऐसा लाभ हुआ, हमने आपका झूठा प्रसाद ऐसे लिया।
हम्म।
मुझे पसंद नहीं है कि कोई भी झूठा ले, लेकिन वो लोग मेरे पीछे छिपे और मेरे बिना बताए ले लेते हैं, फिर वो रो रो करके कहते हैं महाराज जी हमको ऐसा लाभ हुआ। तो बहुत लोगों को लाभ हुआ है, बहुतों का जीवन परिवर्तित हुआ है।
हम्म।
कहाँ तक कहें, <laughs> एक बार तो जींद हरियाणा से एक फ़ोन आया और वो कहते हैं महाराज जी कथा सुन करके मुझे तो वैराग्य हो गया है और आओ मैं अपनी गृहस्थी को छोड़ करके आना चाहता हूँ, आपका आश्रम कहाँ है आप मुझे बताइए।
जी। हम्म।
अब मैंने कहा भैया आप घर ना छोड़ें, मैं भी खुद गृहस्थी हूँ और अपने निवास में ही रहता हूँ, आप घर रह करके भजन करें, जीवन को संतुलित बनाना है, कैसे करना है वो मैं आपको बताता रहूँगा।
हम्म। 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 जी।
तो मैं उनको बताता रहता हूँ, लोग अपने अनुभव शेयर करते हैं और मेरे पास में भी मेरी अपनी वस्तु नहीं है, जो मैंने संतों से गुरुजनों से प्राप्त किया है उसी को मैं वितरित करता हूँ।
हम्म। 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 तो देखिए दर्शकों, वाकई में जब हम महाराज जी को सुनते हैं ना, तो जीवन कहीं ना कहीं हमें आसान लगने लगता है। अब जीवन में इतनी सारी परेशानियां आती हैं, इतनी सारी कठिनाइयां आती हैं, हर इंसान जीवन में किसी ना किसी बात को लेकर ज़रूर चिंतित रहता है। किसी को नौकरी की चिंता है, किसी को व्यवसाय की चिंता है, कोई बच्चों को लेकर परेशान है, कोई गृहस्थ जीवन को लेकर परेशान है। और यदि इन सभी परेशानियों से परे आप होना चाहते हैं, इन सभी परेशानियों से पार यदि आप पाना चाहते हैं, तो महाराज जी से आप भी एक बार जुड़ करके देखिए, आनंद आपको ज़रूर महसूस होगा। जीवन कैसे बदला जा सकता है आसान तरीके से, ये अनुभूति आपको खुद ब खुद हो जाएगी। लेकिन जुड़ना इसके लिए होगा। और संस्कार उपवन की जहां तक बात है, महाराज जी ने खुल करके सभी बातें आपके समक्ष रख दी हैं। यदि संस्कार उपवन से आप जुड़ना चाहते हैं तो जीवन आपका काफी हद तक सुधर जाता है, एक नई दिशा आपके जीवन को मिलती है, आपको एक नई सोच मिलती है, एक नई उमंग आपको मिलती है। वो खुशियां जो सिर्फ आप अपने जहन में रखते हैं, जिक्र भी करना पसंद नहीं करते हैं, वो खुशियां स्वतः आपके जीवन के साथ जुड़नी शुरू हो जाते हैं। बच्चे जुड़ते हैं, उनमें संस्कार आते हैं, शिक्षा उनको दी जाती है, हर तरह से उनको सक्षम बनाया जाता है। यहाँ तक कि पेरेंट्स के लिए भी संस्कार उपवन में जगह है, पेरेंट्स को भी नई गाइडलाइन यहाँ पर दी जाती है, नई डायरेक्शन यहाँ पर दी जाती है। महाराज जी, आजकल की यंग जनरेशन और उनके पेरेंट्स को क्या कहना चाहेंगे चलते चलते?
हाँ, चलते चलते मैं सभी को यही निवेदन करना चाहूँगा, जैसा चित्रा जी ने आपको कहा आप बड़े अच्छे तरीके से कह पा रही हैं इस बात को कि सभी लोग संस्कार उपवन से जुड़ें, और वास्तव में मैंने भी वह प्लेटफॉर्म आप सब लोगों के लिए ही तैयार किया हुआ है। मैं पलक पावड़े बिछा करके आप सबकी प्रतीक्षा कर रहा हूँ। आप आएँ, निश्चित रूप से कुछ चीज़ें निकट आने पर अपने आप मिल जाती हैं। जैसे बर्फ़ के पास आओगे तो ठंडक मिलेगी, अगर आग के पास आओगे तो ताप मिलेगा। तो मैं चाहता हूँ कि आप मेरे निकट आएँ, आपको अपने आप ये सारी चीज़ें अनुभूत होने लगेंगी। और मैं आपको अपने इतने निकट रखना चाहता हूँ जितना होठों के मुस्कुराहट निकट होती है, जितना आँखों के काजल निकट होता है।
जी हाँ,
तो आप लोग सब मेरे पास आएँ, मैं आपका स्वागत करने के लिए प्रतीक्षारत हूँ। बड़ा अच्छा लगेगा। यही बात मैं सब लोगों को कहना चाहूँगा।
जी हाँ, जी हाँ। और एक नई जिंदगी, एक नई दिशा आपका इंतजार कर रही है, आपका स्वागत करने के लिए तैयार है। फिलहाल महाराज जी, कार्यक्रम को यहाँ पर हमें विराम देना है, लेकिन आप अपना कीमती समय निकाल करके आए हैं और इतनी अच्छी बातें आपने हम सभी को आज बताई हैं, उसके लिए आपका बहुत बहुत आभार, बहुत धन्यवाद।
जी
नमस्कार महाराज जी।
धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।
दर्शकों, संस्कार उपवन से जुड़े कुछ ऐसे लोग हैं जो अपने अनुभव आपके साथ साझा करना चाहते हैं, तो चलिए कुछ ऐसे ही खास लोगों से आपको मिलवाते हैं जो अपने अनुभव आपके साथ साझा कर रहे हैं।
नमस्कार, मैं Sunil Varshney, retired chief manager Bank of India से हूँ। रिटायरमेंट के बाद मैंने अपने जीवन में ये पाया कि अपने स्वस्थ रखने के लिए हमें हमेशा धार्मिक कार्यों में ही रुचि रखनी चाहिए। इस खोज में मैंने संस्कार प्रवाह द्वारा संचालित संस्कार उपवन के संस्थापक आदरणीय नवनीत प्रिय दास जी से बहुत कुछ प्रेरणा ली। मैंने पाया कि आदरणीय गुरुजी श्री नवनीत प्रिय दास जी निस्वार्थ भाव से संस्कार उपवन के लिए लगे हुए हैं और उनके द्वारा जो संस्कार उपवन से संबंधित और जो बच्चों में संस्कार से संबंधित जो बातें कही गई हैं, बहुत ही कम शब्दों में बहुत प्रभावशाली तरीके से कही गई हैं। उनसे प्रेरणा लेकर मैंने भी बहुत कुछ जीवन में अपने को बदलाव पाया। जो मैंने सीखा वो मैंने अपने परिवार में और अपने जनों में उनको बताया, उससे उनका भी जीवन में परिवर्तन काफ़ी कुछ हुआ। मेरा निवेदन है कि ऐसे लोग जो भक्ति भाव से जुड़ना चाहते हैं और अपने बच्चों में संस्कार देना चाहते हैं, वो हमेशा संस्कार उपवन से जुड़ें और अपने में और अपने बच्चों में संस्कार देने के लिए जुड़ें। धन्यवाद।